आपको नाम से ही समझ में आ रहा है ऑप्टिमाइजेशन मतलब क्या होता है, ऑप्टिमाइज करना, ठीक है। जो आपने टेबल बना दी उसको और अच्छा कैसे बना सकते हैं, क्योंकि हमें क्या करना है, स्पेस रिड्यूस करना है। स्पेस मतलब कुछ कीज होती हैं, कुछ डाटा होता है, कुछ इन्फॉर्मेशन होती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप सोचेंगे, अब आप बोलेंगे कैसे सर, ऐसे हो जाएगा एम्प्लॉय मैनेजेस। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे ई आर मॉडल्स की, जानेंगे ई आर मॉडल्स क्या है, इसको क्यों यूज़ किया जाता है और इसको किस तरह से इंप्लीमेंट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। कुछ बेसिक स्टेप से हम लोग स्टार्ट करेंगे कि, कि पहले DBMS कैसे क्रिएट होता है, क्या उसका लॉजिक बनता है, ठीक है, डाटा डेफिनेशन लैंग्वेजेस क्या हैं, ठीक है, एक एक करके हम लोग स्टेप बाय स्टेप आगे बढ़ेंगे, फिर हम लोग e-r model पर पहुंचेंगे ताकि आपको पता चले कि e-r model क्यों बनाया जाता है, किस लिए बनाया जाता है, क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, ठीक है, और क्या इससे हेल्प मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, creating a database involve several steps. जो आपके डाटाबेस होते हैं, देखिए जब भी हम डाटाबेस, कोई भी डाटाबेस क्रिएट करेंगे, ठीक है, तो डायरेक्ट ऐसे नहीं होता कि आप उसको क्रिएट कर लिया, आपने सोचा और उसको बना लिया, ठीक है। इसमें बहुत सारे स्टेप आपके प्रोसीजर आपको फॉलो करने पड़ते हैं, जो कि आप इंटरव्यू में क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप जितने ज़्यादा स्टेप बताएंगे तो उनको पता चलेगा कि आप इतने ज़्यादा आपको डीप नॉलेज है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहला क्या, डिफाइन अ पर्पस। सबसे पहले आपको पर्पस पता होना चाहिए कि डाटाबेस बनाने का पर्पस क्या है, ठीक है। ये जो डाटाबेस बना रही है किस टाइप का होने वाला है, ठीक है, किसके लिए होने वाला है, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है। पहले सबसे पहले किस टाइप का, ठीक है, और किसके लिए, ठीक है। अगर कोई क्लोथिंग ब्रांड मेरे को बता रहा है, ठीक है, ठीक है, क्लोथ्स का ब्रांड है, ठीक है, या फिर कार का कोई ब्रांड है, ठीक है, या फिर बाइक्स का कोई ब्रांड है, तो उसके हिसाब से हम लोग इसके टाइप को डिसाइड करेंगे किस टाइप का मैं बनाऊंगा, क्या पर्पस है इसका। तो सबसे पहले आपको पर्पस पता होना चाहिए। फिर आप करेंगे गैदर रिक्वायरमेंट्स, ठीक है, मतलब इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे। अब देखिए कोई आपसे बोल दे क्लॉथ का है, ठीक है, कपड़ों का व्यापार है, तो किस तरह के कपड़ों का व्यापार है, किस तरह का फैब्रिक का व्यापार है, क्या क्लोथ में है तो सारे फैब्रिक में डील करते हैं या कुछ पर्टिकुलर फैब्रिक में डील करते हैं। तो जितनी भी तरह की इन्फॉर्मेशन गैदर कर सकें, जितनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन गैदर करेंगे उससे आपके डाटाबेस को बनाने में आसानी होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आपको एक ऐसा डाटाबेस बना के देना है जो कि बाद में अच्छी तरह से रन कर सके लॉन्ग टाइम तक, इसमें कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई चेंजेस आपको ज़्यादा परफॉर्म ना करना पड़े, ठीक है, ताकि आप इसको फ्यूचर की चीज़ों को लेके भी आप रख सकें, ठीक है। क्योंकि डाटाबेस जो क्रिएट करना होता है ये काफ़ी वेल्दी काम होता है। यहाँ पर, यहाँ पर जो पैसे लगते हैं काफ़ी ज़्यादा लगते हैं डाटाबेस को क्रिएट करने में, ठीक है, छोटा मोटा कोई काम नहीं है, ठीक है। और उसमें रिक्वायरमेंट ज़्यादा है, ठीक है, मशीनरी ज़्यादा लगती है, आपका हार्डवेयर ज़्यादा यूज़ होता है, क्योंकि मेन मेनली जो डाटाबेस है वो हार्डवेयर ही एक तरह का जिसमें हम डाटा स्टोर कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें अगर चेंजेस परफॉर्म होंगे तो दिक्कत आती है, तो इसलिए आपको जितनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट हो उतनी ज़्यादा रिक्वायरमेंट अपने पास रखनी है, उतनी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके पास रखनी है, ठीक है। रिक्वायरमेंट क्या होगी डाटाबेस की। फिर कंसेप्चुअल डिज़ाइन, ठीक है, मैंने जब स्कीमा आपको बताया तो वहाँ पर आपको मैंने कंसेप्चुअल स्कीमा बताया था, ठीक है, लॉजिकल स्कीमा बताया था, फिजिकल स्कीमा बताया था। तो आपको कंसेप्चुअल स्कीमा पता होना जिसको हम ई आर डायग्राम से बनाते हैं, ठीक है, कि कौन सा एंटिटी किस एंटिटी से लिंक होगी, ठीक है। जैसे कि अगर एक एंटिटी है कस्टमर, ठीक है, कस्टमर का बैंक के साथ क्या रिलेशन है, ठीक है, तो उसको किस तरह से दिखाएंगे, ये जो हम डायग्राम से इसको शो करते हैं, डायग्राम से डिजाइन करते हैं, ठीक है, दिखाते हैं डायग्राम से, ठीक है, तो उसे हम ई आर डायग्राम कहते हैं, ठीक है। और वो किस किसके अंदर आता है, कंसेप्चुअल डिजाइन के अंदर आता है। फिर आपका लॉजिकल डिजाइन होता है, ठीक है, कि क्या आप लॉजिक बनाते हैं उसके डिजाइन के अंदर, जैसे लॉजिकल स्कीमा होता है वैसे लॉजिकल डिजाइन होता है। फिर आपको पता होना चाहिए कि डीबीएमएस कौन सा यूज़ करना है, ठीक है, डाटा मैनेजमेंट सिस्टम कौन सा यूज़ करना है। मैंने आपको different different database management system बताए हैं, उसमें से आपको जो अच्छा लगे वो आप यूज़ कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से, ठीक है। सेटअप आ डाटाबेस की डाटाबेस को कैसे सेटअप करना है, ठीक है, जैसे आपको समझ में आ रहा है मतलब सेटअप कैसे करें डाटाबेस को, यही मतलब है इसका। क्रिएट टेबल्स, क्योंकि यहाँ पर देखिए मेन जो हम लोग डील करते हैं, ठीक है, जो हम सीखते हैं वो आप टेबल बनाना सीखेंगे कि टेबल कैसे बनेगी, ठीक है, किस टेबल में क्या क्या एंटिटी होंगी, ठीक है, एक टेबल दूसरी टेबल से किस एंटिटी के बेसिस पे या फिर किस कॉलम के बेसिस पे आपके अटैच होंगे। तो देखिए अभी थोड़ी बहुत चीज़ें आपको समझ में नहीं आ रही होंगी, जैसे एंटिटी जो मैं कह रहा हूँ, कॉलम क्यों कह रहा हूँ, ठीक है, अभी उसके लिए हम लोग आगे जब फर्दर पढ़ते रहेंगे तो नीचे मैंने एग्जाम्पल दे रखे हैं, वहाँ पर आपको और अच्छे समझ में आएगा। तो हम लोग इसमें क्या करते हैं, एक टेबल बना के रखते हैं इस तरीके से, एक टेबल बनाई, जैसे मान लीजिए कस्टमर ही है तो कस्टमर के लिए मुझे एक अलग से टेबल बनानी पड़ेगी, ठीक है, उसमें उसका नेम, नंबर आएगा, इन्फॉर्मेशन आएगी, ठीक है, एड्रेस आएगा, जो भी मुझे इन्फॉर्मेशन चाहिए वो मैं रखूंगा, ठीक है, जरूरी नहीं कि सारी चीज़ें रखूँ, लेकिन रिक्वायरमेंट क्या है वो उसके हिसाब से रखूंगा, ठीक है। अब एक कस्टमर, ठीक है, का कोई लोन चल रहा है, मान लीजिए लोन चल रहा है, तो लोन की एक टेबल बनेगी जिसमें लोन की इन्फॉर्मेशन होगी, कस्टमर कौन, किस किसने कितने कितने लोन लिए, क्योंकि एक कस्टमर दो या तीन लोन भी ले सकता है, ठीक है। तो इस ये जो टेबल है, ठीक है, इस टेबल से किस तरह से लिंक होगी, क्योंकि यहाँ पर हमारे एक ना एक कॉलम रिपीट कर रहा होगा, जो यहाँ भी हो रहा होगा यहाँ भी हो रहा होगा, तो वो जो कॉलम में रिलेशन होगा तो वो क्या रिलेशन होगा, ठीक है। तो उस टाइम पे हम लोग क्रिएट टेबल करते हैं। फिर डिफाइन रिलेशनशिप, कि रिलेशनशिप क्या होगी, कि कस्टमर के लोन के साथ क्या रिलेशन होगा, ठीक है, इसी तरह से कस्टमर का कस्टमर के साथ क्या रिलेशन होगा, ठीक है, या फिर एम्प्लॉय का एम्प्लॉय के साथ क्या रिलेशन होगा, वो हम सीखेंगे रिलेशनशिप में। अब रिलेशनशिप कितने टाइप के हैं वो भी सीखना बहुत जरूरी है, ठीक है। टाइप क्या होते हैं, डिग्री क्या होती है रिलेशनशिप की, वो भी सीखेंगे अभी आज की वीडियो में, ठीक है। ऑप्टिमाइजेशन ऑफ परफॉर्मेंस, अब देखिए ऑप्टिमाइजेशन ये काफी बाद में आएगा हमारा, जब हम डीबीएमएस में थोड़ी पकड़ बना लेंगे अपनी, उसके बाद देखिए ऑप्टिमाइजेशन में एक्चुअल में होता क्या है, आपने सुना होगा नॉर्मलाइजेशन, ठीक है। ऑप्टिमाइजेशन मतलब आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, ऑप्टिमाइजेशन मतलब क्या होता है, ऑप्टिमाइज करना, ठीक है। जो आपने टेबल बना दी उसको और अच्छा कैसे बना सकते हैं, क्योंकि हमें क्या करना है, स्पेस रिड्यूस करना है। स्पेस मतलब जो आपका हार्डवेयर में स्पेस लेगा उसको रिड्यूस करना है, उसके लिए हम कितना ऑप्टिमाइज कर सकते हैं कोड को। जैसे हम कोड को ऑप्टिमाइज करते हैं वैसे हम यहाँ पर टेबल्स को भी ऑप्टिमाइज करते हैं, अपने डाटाबेस को भी ऑप्टिमाइज करते हैं। ये हम पढ़ेंगे नॉर्मलाइजेशन में, ठीक है, one N F, two N F वो सब पढ़ेंगे, ठीक है। तो वहाँ पर हम लोग सीखेंगे कि क्या होता है नॉर्मलाइजेशन, क्यों जरूरत पड़ती है, ठीक, कितने टाइप के होते हैं, वो हम आगे सीखेंगे। ये काफ़ी बात का टॉपिक है।
सिक्योरिटी मेजर हम लगाते हैं। ये जो आपका टॉपिक है ये अभी यहाँ पर आपके कोर्स में नहीं है, अगर हम बीटेक में पढ़ते हैं तो सिक्योरिटी कौन सी कौन सी लगती है, ठीक है, वो आपको हेल्प करेगा अगर आप वहाँ बताते हैं तो। जैसे कि इंटरव्यूज में अगर आपसे पूछा पूछा गया तो वहाँ पर आप ये सारे पॉइंट बता सकते हैं। Test of a database, database को किस तरह से टेस्ट करें, बैकअप और रिकवरी, क्योंकि आपका क्या करना है, बैकअप भी रखना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि हो सकता है जैसे हम लोग क्या करते हैं अपने हार्ड डिस्क का एक बैकअप रखते हैं, वैसे आपका डाटाबेस का भी बैकअप रखना है। अब बैकअप कितना रखना है, सारा बैकअप रखना है, सारी फाइल का बैकअप रख लेना है, या फिर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो है इनको तो बचा के ही रखना है, ठीक है। जैसे विंडोज़ में भी अगर आपने पीसी चलाया होगा उसमें क्या होता है, आपका एक रिकवरी वाला ड्राइव बन जाती है। अभी कभी ध्यान दिया होगा तो विंडोज़ टेन या इलेवन के बाद ये कॉन्सेप्ट आना स्टार्ट हुआ था रिकवरी ड्राइव वाला, उससे पहले नहीं था, वो देखने को नहीं मिलता था, ठीक है। तो रिकवरी वाला ड्राइव क्या है, ये आपका जैसे डाटाबेस है जो इसमें डाटा इंपॉर्टेंट सी का डाटा, उसको सी ड्राइव में जो डाटा होता है, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम का डाटा, उसको रिकवर करने के लिए, और इसमें फॉल्ट आ जाता है, ठीक है, उसको रिकवर करने के लिए एक रिकवरी हम लोग ड्राइव बनाते हैं, ठीक है, एक रिकवरी ड्राइव ऑपरेटिंग सिस्टम खुद बनाता है, उसी तरह हम भी बनाते हैं, ठीक है। उसी तरह से हमें क्या करना होता है, डॉक्यूमेंटेशन भी करना होता है। जैसे आप कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हो उसके साथ आपको डॉक्यूमेंटेशन मिलता है, कैसे यूज़ करना है, ठीक है, क्या स्कीमा फॉलो किया है, क्या प्रोसीजर फॉलो किया गया है, तो वो आपका डॉक्यूमेंटेशन में आता है। मेंटेनेंस एंड मॉनिटरिंग, ठीक है, अब मेंटेन भी करना है उसको, ठीक है, कहीं कोई चीज़ गलत तो नहीं हो रही है, ठीक है, सही से आपका डाटाबेस चल रहा है नहीं चल रहा है, ठीक है, क्योंकि इन्फॉर्मेशन कितनी भी तरह की आ सकती है, करप्ट तो नहीं हो गया डाटा, इस तरह के जो स्टेप होते हैं वो मेंटेनेंस और मॉनिटरिंग में आते हैं। देखिए मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि ये जो कोर्स चल रहा है वो दोनों के लिए चल रहा है, आपके बीटेक के लिए भी चल रहा है, और बीटेक में अगर आप थोड़ी और इन्फॉर्मेशन को ऐड कर दें जो आपको बीटेक में प्रोवाइड नहीं की जाती, आपके सब्जेक्ट में नहीं मिलती आपको, वो आपको इस लेक्चर्स में प्लेलिस्ट में मिलेगी आपको, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर हम लोग ये टारगेट करके चल रहे हैं कि आप किसी इंटरव्यू के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, और इंटरव्यू हमेशा ये चाहते हैं कि बच्चा थोड़े से ज़्यादा नॉलेज हो उसके पास, ठीक है, क्योंकि जितनी ज़्यादा नॉलेज होगी तो उनको लगेगा कि हाँ एक अच्छा इंप्रेशन आपका बनेगा वहाँ पर, तो आपके चांसेस जो होंगे सिलेक्शन के वो बढ़ जाते हैं। और मैंने आपको पहले ही बताया था कि DBMS बहुत इंपॉर्टेंट प्ले रोल करने लग गया, ठीक है, आजकल के इंटरव्यूज़ में, ठीक है। तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब ये तो था कि डाटाबेस क्यों बनाएं, किस तरह से बनाएं, क्या पर्पस होना चाहिए, ठीक है, क्या स्टेप होंगे वो हम देखेंगे। अगर कुछ चीज़ें नहीं समझ में आई हैं, ठीक है, जैसे यार डायग्राम आपको समझ में नहीं आया होगा, अभी तक बनाया ही नहीं है मैंने, ठीक है, तो वो आपको समझ में आएगा अभी थोड़ी देर बाद, ठीक है। अब इसके बाद टॉपिक आता है डाटाबेस लैंग्वेज। अब डाटाबेस लैंग्वेज कौन कौन सी होती है, देखिए तीन तरह की लैंग्वेज आपको दिखनी है, DDL, DML और DCL, ठीक है। अब देखिए DDL क्या है, DDL क्या है मतलब यहाँ पर डेफिनेशन होता है, हम लोग डिफाइन करते हैं कि स्ट्रक्चर किस टाइप का है, ठीक है। मैनिपुलेशन में क्या होता है, हम मैनिपुलेट करते हैं, उसको इंसर्ट करना, अपडेट करना, डिलीट करना, मॉडिफाई करना, इस तरह की जितनी भी आपकी प्रोसीजर होते हैं, ठीक है, या, या फिर आपकी जो क्वेरी होती हैं जो उसको मैनिपुलेट करती हैं, ठीक है, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, DML की कैटेगरी में रखते हैं। DCL क्या होता है, ये आपका क्या करता है, एक्सेस को मैनेज करता है, ठीक है, जैसे ग्रांट करना, कोई भी चीज़ आप ग्रांट करी, ये आपको ये एक्सेस ग्रांट किया जाता है, ठीक है, रिवोक करना, ठीक है, इस तरह के जो स्टेप होते हैं, इस तरह की जो क्वेरी होती है, उनको हम लोग क्या कहते हैं, DCL में रखते हैं। अभी आपको समझ में नहीं आ रहा होगा, कोई बात नहीं, लेकिन जैसे मैं SQL आपको जब पढ़ाऊंगा, ठीक है, क्योंकि इस, इस कोर्स में हम लोग SQL भी कवर कर रहे हैं, तो वहां पर इन सारे चीज़ों का हम लोग यूज़ करेंगे, ठीक है। देखिए इसके बाद आता है DBA। अब DBA क्या होता है, DBA आपका एक बंदा होगा जो आपके डाटाबेस को मैनेज करेगा, ठीक है। अब डाटाबेस में मैनेज करने के लिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है, कि उसकी परफॉर्मेंस को मैनेज करना है, उसकी सिक्योरिटी मैनेज करनी है, उसके डाटा को मैनेज करना है, ठीक है। अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो उसको रिकवर करना है, ठीक है, ठीक है, और उसका डॉक्यूमेंटेशन करना है, ठीक है। और फिर अगर कोई और डीबीए है, कोई दूसरा डीबीए है, कोई दूसरा बंदा है, ठीक है, उसके साथ कोलैब करना है, तो ये सब क्या करता है, डीबीए का काम है। डीबीए का मतलब क्या है कि एक ऐसा बंदा जो डाटाबेस को मैनेज करेगा पूरा, ठीक है, कंट्रोल रखेगा अपने पास डी डाटाबेस का, तो उसे हम कहते हैं डीबीए। डीबीए के रोल मैंने यहाँ पर लिखे हुए हैं, ठीक है, इनको आप देख सकते हैं, जैसे कि इंस्टॉलेशन, कॉन्फ़िगरेशन, जैसे सिस्टम में हम लोग कोई भी सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करते हैं वो भी वही चीज़ करता है, ठीक है। डाटाबेस को डिज़ाइन करना, उसको रिकवर करना, ट्यून करना, परफॉर्मेंस इंक्रीज करना, ठीक है, सिक्योरिटी देना, डाटा डाटा इंटीग्रिटी क्या होता है कि हर किसी बंदे को एक तरह का ही डाटा दिखे, ठीक है, पर्टिकुलर टाइप का। जैसे अगर कोई अजय सर्च कर रहा है, ठीक है, अजय का फ़ोन नंबर सर्च कर रहा है, तो उसको जो डाटा दिखेगा वो किसी और बंदे को अजय के नाम पे सर्च करने पे वही डाटा दिखेगा। ऐसा नहीं कि इसको अलग डाटा दिख रहा है, इसको अलग डाटा दिख रहा है सेम नाम पे, ठीक है, सेम एंट्री पे अलग अलग डाटा नहीं दिखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाता है इशू डाटा इंटीग्रिटी का, ठीक है। अपग्रेड और पैच करना, क्योंकि जैसे टेक्नोलॉजी बढ़ रही है उसको अपग्रेड भी करना है, और पैचेस मतलब होता है कि अगर कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है तो उसको मैनेज करना, पैच को रिमूव करना, ठीक है। तो ये जो आंसर मैंने यहाँ लिखे हैं, ये आपके कोर्स में नहीं है इतने ज़्यादा डिटेल में, लेकिन आपको जब इंटरव्यू में आप बताएंगे तो बहुत ज़्यादा इंप्रेशन अच्छा पड़ता है, ठीक है। मॉनिटरिंग और अलर्ट, ठीक है, मॉनिटर करना हो गया, और अगर कोई प्रॉब्लम क्रिएट होती है तो उसके लिए अलर्ट जनरेट करना हो गया, ठीक है। डॉक्यूमेंटेशन, ये तो पार्ट होता ही है, ठीक है। जो भी आप प्रोजेक्ट बनाएंगे, जिस प्रोजेक्ट में आप काम करेंगे, जितना टाइम आपको प्रोजेक्ट में लगेगा उससे ज़्यादा आपको डॉक्यूमेंटेशन में लगेगा। लोगों को लगता है कि अगर कोई बंदा है कोड लिख रहा है तो उसका काम कोड लिखना है, नहीं, उसका काम सिर्फ कोड लिखना नहीं है, उसका काम डॉक्यूमेंटेशन बनाना भी है, ठीक है, क्योंकि डॉक्यूमेंट बनाएगा वो, ठीक है। इसलिए आपकी टाइपिंग स्पीड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, सिक्सटी वर्ड पर मिनट से ऊपर होनी चाहिए आपकी स्पीड, तभी आप डॉक्यूमेंटेशन काफ़ी तेज़ी से कर पाएंगे, ठीक है, सिक्सटी प्लस। तो अभी अगर, अगर आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में है और आपकी सिक्सटी प्लस स्पीड नहीं आ रही है तो आप प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि ये सिक्सटी प्लस स्पीड लाने में ही एक दो साल लग जाता है, ठीक है, क्योंकि कोड लिखना अलग चीज़ है और डॉक्यूमेंटेशन लिखना अलग चीज़ है। कोडिंग स्पीड सिक्सटी प्लस आना बहुत मुश्किल से आती है, ठीक है, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन में सिक्सटी प्लस स्पीड लाना बहुत आसान है, ठीक है, ला सकते हैं आप उसको। और डॉक्यूमेंटेशन आपको करना पड़ेगा अगर आप एक अच्छे लेवल के इंजीनियर बनना चाहते हैं, एक सॉफ्टवेयर डेवलपर बनना चाहते हैं तो, ठीक है। कोलैबोरेशन एंड कोऑर्डिनेशन, ठीक है, ये थी जो बात आपको बताया, कोलैब करना पड़ता है, किसी दो डाटा को कोलैब करना है, दो डाटाबेस को मैनेज मर्ज करना है, तो उसके लिए जो कोलैबोरेशन होता है, ठीक है, वो भी मैनेज करता है आपका डीबीए। अब बेसिक कुछ कॉन्सेप्ट आ जाते हैं, जैसे एंटिटी क्या होता है, रिलेशनशिप क्या होता है, एट्रीब्यूट्स क्या होता है, ठीक है। अब देखिए एंटिटी क्या होता है, एंटिटी यहाँ पर लिखा हुआ है, एंटिटी रिप्रेजेंट करती है एक रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट को जो कि कॉन्सेप्ट है और आ थिंग है, ठीक है। कोई भी ऑब्जेक्ट, जैसे अगर मैंने कस्टमर लिया तो ये एंटिटी को रिप्रेजेंट कर रहा है, स्टूडेंट है, प्रोफेसर है, कोर्स है, ये सब क्या है, एक एंटिटी है, ठीक है। रिलेशनशिप क्या है, रिलेशनशिप बताता है कि एक एंटिटी दूसरी एंटिटी से कैसे कनेक्टेड है, ठीक है। कस्टमर बैंक से कैसे कनेक्टेड है, या फिर एम्प्लॉय आपके कंपनी से कैसे कनेक्टेड है, ठीक है, कौन सा एम्प्लॉय किस कंपनी से कनेक्टेड है, ठीक है, ये आपका रिलेशनशिप बताता है। जैसे a student is enrolled in a course, कि स्टूडेंट किस रोल से आपका कनेक्टेड है। एंटिटी को किस तरह से दिखाते हैं, यहाँ पर हम लोग एंटिटी को रेक्टेंगल से दिखाते हैं, ठीक है, और रिलेशनशिप को किससे दिखाते हैं, ट्रायंगल से दिखाते हैं, ठीक हो गया। ये हमारी दूसरी आइडेंटिटी हो गई, ठीक हो गया। एट्रीब्यूट्स क्या होते हैं, अब एट्रीब्यूट्स क्या हैं, एट्रीब्यूट क्या होते हैं, एट्रीब्यूट देखिए कोई भी जो एंटिटी होती है उसकी कुछ प्रॉपर्टी होंगी, ठीक है, जो एंटिटी होगी उसकी कुछ प्रॉपर्टी होगी। अब प्रॉपर्टी के मतलब अगर मान लीजिए कोई स्टूडेंट है तो इसकी प्रॉपर्टी क्या होगी, सबसे पहले इसका जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होगी इसका रोल नंबर, ठीक है, या फिर यूनिवर्सिटी आईडी, ठीक है, या फिर College की जो आईडी होती है, ठीक है, जिससे इसको यूनिकली आइडेंटिफाई कर, किया जा सके, ठीक है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कुछ कीज होती हैं, कुछ डाटा होता है, कुछ इन्फॉर्मेशन होती है जिनको हम ज़्यादा इंपॉर्टेंस देते हैं, क्योंकि वो क्या करती है, वो हमें हेल्प करती है किसी भी स्टूडेंट को यूनिकली आइडेंटिफाई करने के लिए। उस तरह की की को क्या कहते हैं, ठीक है, उस तरह के डाटा को क्या कहते हैं, ये भी बताऊंगा आने वाले वीडियो में, ठीक है। स्टूडेंट हुआ, उसके कुछ एट्रीब्यूट्स होंगे, ठीक है, जैसे रोल नंबर हो गया, नेम क्या है, नेम भी फर्दर डिवाइड हो सकता है आपका, जैसे मिडिल नेम, फर्स्ट नेम, ठीक है, लास्ट नेम, ठीक है। अब इसके स्टूडेंट है तो इसका डेट ऑफ बर्थ क्या है, ठीक है, एड्रेस क्या है, ठीक है, फोन नंबर क्या है, ठीक है। तो ये सब क्या आते हैं आपके एट्रीब्यूट्स में आते हैं। इसके नोट्स आपको बनाने हैं, ठीक है, अपने मन से जितना नोट्स बनाएंगे उतना ज़्यादा आपको हेल्प करेगा, क्योंकि क्या होता है उससे रिवीजन होता है आपका, ठीक है। और ये नोट्स मैं आपको प्रोवाइड कर ही दूंगा, ठीक है, और यहाँ पर जो मैं लिख रहा हूँ वो भी आपको यहाँ पर प्रोवाइड होगा। इसलिए हम कभी भी क्या करते हैं, पीपीटी में आपको नहीं देते, क्योंकि पीपीटी में क्या होता है जो हम लिखते हैं स्क्रीन पे वो सेव नहीं होता, लेकिन यहाँ पर सेव हो जाता है, ठीक है। तो ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगी। और पीडीएफ कहाँ से डाउनलोड करनी है आपको, हमारे टेलीग्राम अकाउंट से भी डाउनलोड कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। व्हाट्सएप के ग्रुप का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और टेलीग्राम का भी आपको यहाँ पर डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा, ठीक है। और component of E R model, component of E R model मतलब e-r model में हम लोग क्या करते हैं, देखिए इन्हीं तरह की चीज़ों को दिखाते हैं, जैसे एंटिटी को दिखाएंगे, रिलेशनशिप को दिखाएंगे और एट्रीब्यूट्स को दिखाएंगे। e-r model में काम ही यही है कि वो क्या करेगा, एंटिटी को दिखाएगा, ठीक है, जिसको हम इस तरह से बॉक्स में दिखाते हैं, ठीक है, और रिलेशनशिप को दिखाएगा जिसको हम, जिसको हम डायमंड से दिखाते हैं। ये क्या बताएगा, रिलेशनशिप बताएगा, ठीक है। और एक दूस-, दूसरी एंटिटी, ठीक है, तो एक एंटिटी दूसरी एंटिटी से कैसे लिंक हो रही है ये बताएगा। अब ये एंटिटी कितनी टाइप की हो सकती है, तो इसमें डायग्राम अलग अलग हो सकता है, जिसमें आपको डबल बॉक्स दिख सकता है, डबल यहाँ पर रिलेशनशिप डबल लाइन दिख सकती है दोनों तरफ। कई बार ऐसा होगा कि आपको एक तरफ सिंगल लाइन दिखे, एक तरफ डबल लाइन दिखे, ठीक है, यहाँ पर आपको डबल रेक्टेंगल दिख सकता है इस तरीके से, या फिर डॉटेड लाइन से इस तरह से रिप्रेजेंट हो सकता है। तो वो किस तरह के एट्रीब्यूट्स हैं, ठीक है। एट्रीब्यूट्स भी आते हैं आपके, रिलेशनशिप के आते हैं, एंटिटी, एंटिटी भी आती है। एट्रीब्यूट कैसे रिप्रेजेंट किए जाते हैं, जो मेनली रिप्रेजेंट किए जाते हैं, मेन जो एट्रीब्यूट होता है आपका इस तरीके से, ठीक है, ओवल शेप में आपको एट्रीब्यूट्स को रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे अगर यहाँ पर स्टूडेंट है, ठीक है, स्टूडेंट है तो इसका रोल नंबर कितना होगा, ठीक है, डेट ऑफ बर्थ क्या होगी, इस तरीके से एंटिटी दिखाई जाती है। तो जब हम इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं कोई भी रिलेशनशिप को कि स्टूडेंट का लिंक है कोर्स के साथ, ठीक है, स्टूडेंट इनरोल इन, यहाँ पर क्या आएगा, इनरोल आ जाएगा, इन कौन से कोर्स में, यहाँ पर कोर्स आ जाएगा, ठीक है। ये डबल लाइन सिंगल लाइन छोड़ दीजिए अभी, ठीक है, इसको हम बाद में समझेंगे। तो ये है। अब कोर्स की भी कुछ अपनी क्या होगी, कोर्स की आईडी होगी, ठीक है, कोर्स का ड्यूरेशन होगा या फिर स्टार्टिंग पॉइंट होगा, ठीक है, ये तो ये सब क्या हो गए, इसके एट्रीब्यूट हो गए कोर्स के, ठीक है। अब क्या रिलेशनशिप का भी एट्रीब्यूट हो सकता है? हाँ, रिलेशनशिप का भी एट्रीब्यूट हो सकता है, ठीक है। जैसे कि आपको एग्जांपल दूं मैं, एक एंटिटी मैंने की टीचर की, टीचर टीचर्स कोर्स या फिर टीचर टीचर्स कोर्स सिंस, कब से, कब से पढ़ा रहा है टीचर, ठीक है। सॉरी, ये मैंने डायग्राम गलत बना दिया, यहाँ पर रेक्टेंगल नहीं आएगा, यहाँ पर ओवल शेप में आएगा, क्योंकि एट्रीब्यूट है ना सिंस, तो ये सिंस टीचर के नहीं आ सकता, ठीक है, ये रिलेशनशिप में आएगा, टीचर टीचर्स दिस कोर्स, कब से, सिंस। तो यहाँ पर रिलेशनशिप का एक एट्रीब्यूट है। अभी हम डिटेल में जानेंगे कि किस तरह से आपको e-r model बनाना है, लेकिन ये सिर्फ क्या कर रहा हूँ, सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ आपका, ठीक है। ये चीज़ समझ में आई कि कंपोनेंट क्या होते हैं e-r model के, एंटिटी होती है, एट्रीब्यूट होते हैं, रिलेशनशिप होती है, बस। अब रिलेशनशिप कितने टाइप के होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, ठीक है। रिलेशनशिप आपके तीन टाइप के होते हैं मेनली, वन वन, ठीक है, वन टू एन, ठीक है, और मैनी टू एन, ठीक है। अब यहाँ पर आपको चार टाइप के भी मिल सकते हैं ऑनलाइन, ठीक है। यहाँ पर वन टू वन बोला जाता है, ठीक है, वन टू एन बोला जाता है और एन टू वन बोला जाता है। मैं एन टू वन और वन टू एन को सेम चीज समझता हूँ, ठीक है, क्योंकि इसको खाली घुमाना ही तो है, उल्टा करना है, तो एन टू वन बन जाएगा और यहाँ पर वन टू एन बन जाएगा, और आपका होता है एम टू एन, ठीक है। अब इनका मतलब क्या है, वन वन का क्या मतलब हुआ, ठीक है, वन टू एन का मतलब क्या हुआ, एन टू वन का मतलब क्या हुआ, ठीक है। इसको रिप्रेजेंट कैसे करेंगे e-r model में, वो भी देखेंगे। तो देखिए वन टू वन क्या हुआ, वन टू वन का मतलब है कि single instance of an entity is related to a single instance of another entity, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एग्जाम्पल क्या कह रहा है, person might have unique passport. तो देखिए एम्प्लॉय वन है, ठीक है, वन ओ वन, इसके पास एक पासपोर्ट है, वन ओ वन इसके पास एक पासपोर्ट है। अब एक के पास दो पासपोर्ट नहीं हो सकते, एक बंदे के पास एक ही पासपोर्ट होगा या फिर एक बंदे के पास एक ही आधार कार्ड होगा, ठीक है, दो आधार कार्ड नहीं हो सकते, ठीक है, यूनिक आइडेंटिफिकेशन जो होता है उसका, ठीक है। एक कोई दूसरा बंदा है तो उसके पास एक ही पासपोर्ट होगा, ठीक है, उस, उसी बंदे के पास एक ही आधार कार्ड होगा। तो यहाँ पर जो लिंकेज बन रही है, देखिए एक की एक से ही बन रही है, ठीक है। अगर एक मैं कहूँ कि स्टूडेंट है एक, ठीक है, वो दो कोर्सेज में इनरोल कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर वन टू वन की रिलेशनशिप नहीं बन रही है, वहां पर कितने बन रही है, वन टू एन की, क्योंकि एक बंदा मल्टीपल रिलेशनशिप मल्टीपल कोर्सेज में एनरोल कर सकता है, लेकिन यहाँ पर एक बंदे के पास एक ही पासपोर्ट हो सकता है, एक बंदे के पास एक ही आधार कार्ड हो सकता है। तो ये जो रिलेशनशिप दिखा रहा है आधार कार्ड के बीच में और पर्सन के बीच में, ये जो रिलेशनशिप है वो वन टू वन का रिलेशनशिप है, ठीक है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ कि जो एक एंटिटी होगी, ठीक है, वो क्या होगी, रिलेटेड होगी मल्टीपल एंटिटीज से, मल्टीपल एंटिटी से आपकी रिलेट होंगी। जैसे कि कोर्स आईडी है, ठीक है, सेम कोर्स आईडी है, लेकिन यहाँ पर अलग-अलग स्टूडेंट ने एनरोल कर रखी है, ठीक है। यहाँ पर इसका उल्टा भी हो सकता है कि S zero one, S zero one, ठीक है, ये क्या कर सकता है, मल्टीपल कोर्सेज को एनरोल कर सकता है। जैसे C O one, C O two, ठीक है, ठीक है, सी ओ थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, एक ही बंदा है, एक बंदे ने मल्टीपल एंटिटी को एनरोल कर रखा है, ठीक है, या फिर एक ही कोर्स को मल्टीपल लोग, मल्टीपल स्टूडेंट यहाँ पर एनरोल करते हैं, ठीक है। तो ये क्या जो रिलेशन बता रहा है ये कहता है वन टू एन का रिलेशनशिप बता रहा है, ठीक है। अब एम टू एन का रिलेशन कब होगा, ठीक है, मल्टीपल रिलेशनशिप कब बनेंगे, ठीक है, कि यहाँ पर क्या होगा, जो आपकी एंटिटी होगी, ठीक है, वो क्या करेगी, मल्टीपल एंटिटी के साथ रिलेशनशिप बनाएगी, और जो एंटिटी होगी अनदर एंटिटी, दूसरी जो एंटिटी होगी उसके भी मल्टीपल एंटिटी के साथ रिलेशनशिप होंगे। तो इस तरह का इसका कुछ डायग्राम आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, ठीक हो गए। जैसे कि एग्जांपल है कि स्टूडेंट और कोर्स का, ठीक है, यहाँ पर क्या है कि जो स्टूडेंट है, जैसे एस वन स्टूडेंट है, उस, वो उसका कोर्स वन भी हो सकता है, एस वन का स्टूडेंट कोर्स टू भी हो सकता है। इसी तरीके से एस टू का जो है वो सी वन में भी हो सकता है और एस टू का भी जो लिंक है वो एस सी टू से भी हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखने में आपको अलग अलग नहीं लग रहा है, यहाँ पर सोचिए ये तो इसका लिंक इससे, ये तो लिंक इससे, ये तो लिंक इससे, ये तो लिंक इससे, तो ये वन टू वन का हो गया। नहीं, अगर आप इसको जब बनाएंगे, डायग्राम बनाएंगे इस तरीके से, ठीक है, सेट की फॉर्म में बनाएंगे, तो एक एस वन आएगा यहाँ पर और एस टू आएगा, ठीक है, यहाँ पर कहते हैं सी वन आएगा और सी टू आएगा, ठीक है। ये स्टूडेंट हो गए, ये आपके कोर्सेज हो गए, ठीक है। तो एस वन का लिंक किससे बन रहा है, सी वन से भी है, सी टू से भी है, और सी वन का लिंक किससे, एस वन से तो है, एस टू से भी है, और एस टू का लिंक सी टू से भी है। तो यहाँ पर देखिए जो मल्टीपल प्रोसेस लग रहे हैं, ठीक है, इस तरह का रिप्रेजेंटेशन हो रहा है यहाँ पर। तो जब भी इस तरह का रिप्रेजेंटेशन हो तो वो क्या होता है, एम टू एम रिलेशन का होता है या एम टू एन से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक हो गया, जिसे हम मैनी टू मैनी भी कहते हैं, ठीक है। यहाँ पर से नहीं जाएंगे आप टेबल के बेसिस पे, ये टेबल की फॉर्म में रिप्रेजेंट कर रखा है, तब यहाँ पर सिंगल सिंगल दिखाई दे रहा है, लेकिन ये एक्चुअली में होगा कैसे, इस तरीके से, जब इसको आप सेट की फॉर्म में क्रिएट करेंगे तो, ठीक हो गया। अब आप पूछ सकते हैं कि यहाँ पर मल्टीपल इंस्टेंस लिखा हुआ है सर, ये मल्टीपल इंस्टेंस का मतलब क्या है, ठीक है। इंस्टेंस क्या होता है कि ये भी देखिए, जो यहाँ पर आपको डायग्राम दिख रहा है, ये आपका डाटाबेस मान लीजिए, स्टूडेंट दे रखा है, एनरोलमेंट दे रखा है और कोर्स दे रखा है, ठीक है। तो इस कोर्स में अभी आपको एक तरह की इन्फॉर्मेशन दिख रही है, इन्फॉर्मेशन दिख रही है एक तरह की, ठीक है। ये इसका पर्टिकुलर टाइम पे इंस्टेंस है, ये इंस्टेंस चेंज भी हो सकता है, ठीक है। तो पर्टिकुलर टाइम पे जो दिखने वाला डाटा होता है, जैसे अभी मैं डाटा देख रहा हूँ, तो ये जो मुझे डाटा दिख रहा है ये इस टाइम का पर्टिकुलर टाइम का इंस्टेंस है। अगर दस दिन के बाद देखो ये डाटा चेंज हो जाए तो वो उस टाइम का इंस्टेंस होगा। इंस्टेंस समझ रहे हैं, जिसे पर्टिकुलर टाइम पे जो हम डाटा को देखते हैं उसे इंस्टेंस कहते हैं, ठीक है। कई बार क्वेश्चन आ जाता है कि इंस्टेंस और स्कीमा में क्या फर्क है। इंस्टेंस और स्कीमा में वही फर्क है। इंस्टेंस क्या होता है, आपके देखने पर डिपेंड करता है कब आप उसे देख रहे हैं, कब उसको आप एनालाइज कर रहे हैं, लेकिन स्कीमा आपका throughout the database same रहता है, मतलब लंबे टाइम तक सेम रहता है। स्कीमा बहुत कम चेंजेस होता है, लेकिन यहाँ पर डाटा फ्रिक्वेंटली चेंज होते रहता है, ठीक है। मल्टी जो मल्टी डॉलर बिलियन कंपनीज होती हैं वहाँ पर तो फ्रिक्वेंटली डाटा चेंज होता है, लेकिन उसका इंस्टेंस चेंज होता है, स्कीमा चेंज नहीं होता, ठीक है। स्कीमा बहुत बाद में चेंज होता है, दो साल के बाद, चार साल के बाद अगर कोई रिक्वायरमेंट लग रही है तो स्कीमा में चेंज किया जाएगा, वरना नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इंस्टेंस का मतलब समझ गए ना कि जो अभी दिख रहा है डाटा वो।
अब आता है डिग्री ऑफ रिलेशनशिप। अब हमने पढ़ लिया कि टाइप ऑफ रिलेशनशिप, तो अब डिग्री ऑफ रिलेशनशिप क्या है, ठीक है, ये क्या बवाल है, ठीक है। अब देखिए इसको समझने के लिए देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है इन्वॉल्व सिंगल एंटिटी टाइप, इसका मतलब क्या हुआ? और रिलेशनशिप तो अभी तक हमने जो पढ़ाया, जो मैंने आपको बताया कि वहां पर ये बताया कि एक एंटिटी है किसी और के साथ रिलेशनशिप में आ रही है, तो यहाँ पर एक ही एंटिटी टाइप क्यों लिखा हुआ है? एंटिटी टाइप इसलिए लिखा हुआ है कि यहाँ पर जो एंटिटी होती है वो खुद के साथ ही रिलेशनशिप में होती है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप सोचेंगे, अब आप बोलेंगे कैसे सर, ऐसे जगह employee manages manages employee, employee employee को मैनेज करते हैं। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जैसे जो आपका मैनेजर होगा वो भी तो एक एम्प्लॉय है, ठीक है, आप उसके अंडर काम करते हैं तो आप भी एम्प्लॉय हैं, ठीक है। विजय नाम का एक एम्प्लॉय है, अजय नाम का एम्प्लॉय है, इसका सुपरवाइजर है कोई रमेश नाम का, ठीक है, वो भी एक एम्प्लॉय है। तो एम्प्लॉय एम्प्लॉय को मैनेज कर रहा है यहाँ पर, तो यहाँ पर जो रिलेशनशिप बना वो यूनरी रिलेशनशिप बन रहा है, ठीक है। ये समझ में आया? यहाँ पर एग्जांपल भी दे रखा है मैंने, employee entity might have report to attribute the represent a supervisor और a manager of employee, this is mean the employee related to another employee. इसका मतलब एम्प्लॉय एम्प्लॉय से ही रिलेटेड है, ठीक है, एम्प्लॉय एम्प्लॉय को ही मैनेज कर रहा है, एम्प्लॉय एम्प्लॉय को ही कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह के जो रिलेशनशिप होते हैं वो आपके क्या होते हैं, यूनरी रिलेशनशिप में आते हैं। ये डिग्री दिखाता है, ये फर्स्ट ऑर्डर की डिग्री है, मतलब एक ही एंटिटी इन्वॉल्व हो रही है। बाइनरी रिलेशनशिप नाम से पता चल रहा है, बाई का मतलब ही टू होता है, ठीक है। बाइनरी मतलब यहाँ पर क्या होंगे, दो एंटिटी इन्वॉल्व होंगी और एक रिलेशनशिप से बंधी हुई होंगी, ठीक हो गया। इसके एग्जाम्पल हमने बहुत देख लिए ऊपर, स्टूडेंट, कोर्स वाले, टीचर, कोर्स वाले, ठीक है, मैनी टू मैनी रिलेशनशिप वाले, ठीक है, जितने भी होते हैं ये सब आपको ऊपर दिख गए बाइनरी रिलेशनशिप वाले। इसको ज़्यादा फर्दर एक्सप्लेन करने की जरूरत मुझे लग नहीं रही है। टर्नरी रिलेशनशिप क्या होता है? अब देखिए टर्नरी रिलेशनशिप में क्या होता है, जो एंटिटी होती हैं वो तीन होती है। तीन एंटिटी कैसे, एक दो एंटिटी इधर होंगी, एक रिलेशनशिप से कनेक्टेड होंगी, ठीक है, और एक तीसरी एंटिटी से भी कनेक्टेड होंगी, इस तरीके से। अब आप बोलेंगे सर एक बढ़िया सा एग्जांपल दे दो, तो हमने कहा ऑफकोर्स कभी बिना एग्जांपल का कुछ छोड़ा है मैंने, हमेशा एग्जांपल देता हूँ मैं, ठीक है, ठीक है। चलो यहाँ पर ऐसे करते हैं, स्टूडेंट वाला ही ले लेते हैं, ठीक है। तो स्टूडेंट क्या था, स्टूडेंट इनरोल्ड इन कोर्स, ठीक है। अब यहाँ पर आ जाएगा डिपार्टमेंट, डिपार्टमेंट भी आ गया, ठीक है। अब स्टूडेंट क्या हो सकता है, किसी कोर्स में भी कर सकता है, ठीक है। कौन सा कोर्स लिया, बीटेक कोर्स लिया, ठीक है, एनरोल किया बीटेक के कोर्स में, लेकिन कौन से डिपार्टमेंट लिया बीटेक के, सीएससी में लिया, ईसीई में लिया, ठीक है, आपका मैकेनिकल में लिया, इलेक्ट्रॉनिक्स में लिया, इलेक्ट्रिकल में लिया, ये भी आपका डिपार्टमेंट है, ठीक है। यहाँ पर दिख रहा है आपको, यहाँ पर समझ में आया कि स्टूडेंट क्या कर सकता है, किस डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है, स्टूडेंट कौन सा कोर्स पढ़ता है। यहाँ पर एंटिटी कितनी है, तीन है, किससे कनेक्टेड है, एक ही रिलेशनशिप से कनेक्टेड है। तो यहाँ पर जो डिग्री हुई टर्नरी रिलेशनशिप की डिग्री हुई, ठीक है। इसके बाद फोर भी आ सकती है, फाइव भी एंटिटी आप ऐड कर सकते हैं, वो आपके रिक्वायरमेंट पे डिपेंड करता है। ऐसा नहीं है कि फोर नहीं होती, फाइव नहीं होती, होती है, लेकिन बहुत कम केसेस पे देखने को मिलती है, जो आपके कोर्सेज में बहुत कम होती है, ठीक है। जो आप देखेंगे अपनी रियल लाइफ में ऐसा होते हुए जब आप खुद क्रिएट करेंगे, ठीक है, क्योंकि आपको कहीं कहीं पर चार चार एंटिटी, पांच पांच एंटिटी को एक ही रिलेशनशिप से कनेक्ट करना पड़ेगा।
तो आज की वीडियो में हम लोग इतना ही रखते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, कार्डिनलिटी वगैरह, ठीक है, ये पढ़ेंगे, एट्रीब्यूट्स कितने टाइप के होते हैं वो पढ़ेंगे, प्राइमरी की वगैरह कितने टाइप की होती हैं वो पढ़ेंगे, ठीक है, और किस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है, हम एट्रीब्यूट को किस तरह से रिप्रेजेंट किए जाते हैं, सिंगल एट्रीब्यूट, सिंपल एट्रीब्यूट, ठीक है, कंपोजिट एट्रीब्यूट किस तरह से रिप्रेजेंट किए जाते हैं, ये भी जानना बहुत इंपॉर्टेंट है, तभी आप तो ये डायग्राम बना पाएंगे, ठीक है। और कीज किस तरह की रखनी है, किसको प्राइमरी की रखना है, किसको कंपोजिट की रखना है, फॉरेन की क्या होती है, ठीक है, इनको हम लोग जानेंगे नेक्स्ट वाली वीडियो में। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं। Thank you watching, good bye, take care.